आज हम लोग Model Question Paper 2022 में ग्राफ की चर्चा करने जा रहे हैं। मैट्रिक परीक्षा में पाँच नंबर का जो सवाल रहता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि एक सवाल है कि आलेखीय विधि से हल करें। पाँच नंबर का, पाँच अंक का ये सवाल रहता है। दो चर वाले युगपत रैखिक समीकरण का ग्राफ खींचकर हल निकालने के लिए कहता है। तो आज हम ग्राफ की चर्चा करने जा रहे हैं कि ग्राफ कैसे खींचकर हम हल निकालते हैं। तो ये ये क्वेश्चन मॉडल पेपर 2022 का इकतीस नंबर का सवाल है। ये पाँच अंक का सवाल है कि आलेखीय विधि से हल करें, x minus Y बराबर one, two x plus three y बराबर बारह। तो ये दो चर वाले युगपत रैखिक समीकरण है, तो इसका हमको ग्राफ खींचना है और ग्राफीय विधि से हमें कैसे हल करेंगे वो हमें देखना है। चलिए, ग्राफ की कॉपी हमें परीक्षा में मिलता है और ग्राफ की कॉपी पर हमें क्या-क्या लिखना पड़ता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये ग्राफ की कॉपी आप देख सकते हैं कि ये ग्राफ की कॉपी है। ग्राफ की कॉपी पर ये इस तरफ जो हम लोग ग्राफ खींचते हैं और इधर पर इधर जो है प्रश्न लिखते हैं और हम लोग इसको Solution करते हैं कि हमारा ग्राफ कैसा होगा और ग्राफ का हल जो है हम लोग कैसे निकालते हैं। तो हम लोग सबसे पहले प्रश्न लिखते हैं, ग्राफ की कॉपी पर क्या लिखते हैं तो हम लोग देखें ध्यान से कि प्रश्न मेरा ही ग्राफ की कॉपी है मेरा। तो ग्राफ की कॉपी पर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो प्रश्न दिया हुआ रहता है उसको हम लोग लिखते हैं कि प्रश्न क्या है। जैसे इकतीस नंबर का सवाल था, यहाँ पर लिखेंगे इकतीस नंबर, एक्स माइनस वाई बराबर वन और two x plus three y बराबर बारह। इसे हम समीकरण एक मान लेंगे और इसे समीकरण दो मान लेंगे। अब इसको समीकरण एक तथा दो मानने के बाद हम क्या करेंगे कि अब लिखेंगे कि सबसे पहले कि ग्राफ मेरा कैसा बनेगा वो कंडीशन सबसे पहले फाइंड हमको करना है। तो यहाँ पर हमें शर्त ये निकालना है कि हमारा ग्राफ कैसा होगा। तो शर्त कैसे निकालेंगे, तो दो, दो चर वाले युगपत रैखिक समीकरण में हम लोग शर्त निकालते हैं ए वन बटे ए टू करके। तो ए वन बटे ए टू कहाँ होता है, तो समीकरण एक में एक्स का गुणांक और समीकरण दो में एक्स का गुणांक, दोनों को हम लोग बटे के फॉर्म में लिखते हैं। तो यहाँ पर एक्स का गुणांक एक छिपा हुआ है और यहाँ पर दो है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, ए वन बटे ए टू। तो ए वन यहाँ पर वन हो गया और ए टू दो, एक बटे दो। अब हम लोग बी वन बटे बी टू भी निकालेंगे, मेरा कंडीशन पता लगाना बहुत ज़रूरी है। तो बी वन बटे बी टू क्या हो जाएगा, समीकरण एक में वाई का गुणांक और समीकरण दो में वाई का गुणांक। तो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर वन हाइड है, तो हम लिख सकते हैं माइनस वन बाई थ्री।
और सी वन बटे सी टू जो कांस्टेंट टर्म होता है एक बटे बारह। अब हमें ये देखना है कि कि जो शर्त मेरा है ए वन बटे ए टू और बी वन बटे बी टू को जब हम कंपेयर करते हैं तो क्या देखने को मिलता है कि ये एक बटे दो है और ये माइनस एक बटे तीन है, ये दोनों आपस में बराबर नहीं है। तो ये हमारा बता रहा है कि दोनों डिफरेंस है, ये एक बटे दो है और एक माइनस एक बटे तीन। तो यहाँ पर हम हमारा कंडीशन जो शर्त क्या बता रहा है कि ए वन बटे A two is not equal to B one by B two. तो ये दोनों आपस में बराबर नहीं है, ये मेरा कंडीशन ये शर्त बताता है कि मेरा जो है आलेख या ग्राफ कैसा होगा, आलेख क्या होगा, प्रतिच्छेदी रेखाएं होंगी, प्रतिच्छेदाएं प्रतिच्छेदी रेखाएं होगी। ग्राफ पर जो बनेगा वो जो रेखा होगी वो प्रतिच्छेदी होगी, इस तरह का इंटरसेक्ट लाइन बनेगा, इस तरह का, चाहे ऐसे बने लेकिन कहीं ना कहीं इंटरसेक्शन पॉइंट होगा जरूर। ये कंडीशन जो बताता है मेरा समीकरण का जो ग्राफ बनेगा वह जो आलेख की कॉपी पर जो बनेगा वो मेरा ग्राफ क्या होगा, प्रतिच्छेदी रेखाएं होगी। और जहाँ पे दोनों इंटरसेक्शन पॉइंट होता है वही मेरा Solution होता है, वही मेरा हल होता है, वहीं पर एक पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट होता है एक्स और वाई का, और वही मेरा हल होता है। तो ये मेरा कंडीशन बता दिया कि मेरा ग्राफ कैसा होगा, तो प्रतिच्छेदी छेदी रेखाएं होगी। तो अब हम यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से क्या करते हैं, आप लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण, अब समीकरण एक से हम लोग क्या करते हैं, समीकरण एक को हम लिखते हैं, समीकरण एक क्या है, एक्स माइनस वाई बराबर वन, या ये समीकरण एक हुआ। अब यहाँ से हम ध्यान दें कि x वाले जो टर्म है, x जो है हमेशा दाहिने तरफ भेजने का प्रयास करें, क्योंकि हल करने में हमको बहुत आसान होगा। तो ये x minus Y बराबर वन है, तो यदि y के आगे माइनस है तो हम तो दाहिने तरफ भेज भेज सकते हैं और वन को इधर ले आएंगे, तो x minus one और इस माइनस वाई को हम इधर भेज देंगे दाहिने तरफ, तो प्लस वाई हो जाएगा। तो यह हम लिख सकते हैं y बराबर x minus one. अब यहाँ पर जब हम y बराबर x minus one जब हम निकाल लिए, तो अब यहाँ पर हमें क्या करना पड़ता है, एक टेबल बनाना पड़ता है। तो यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक का मान सारणी। ग्राफ बनाने के लिए हमें क्या क्या करना पड़ता है आप जरा ध्यान से देखेंगे, बहुत ही आसान है, ये कठिन कुछ भी नहीं है। ये पांच अंक जो है मुफ्त का चला जाता है, इसे जाने नहीं देना है, पांच अंक जो है लेकर रहना है। तो ये समीकरण एक का मान सारणी का टेबल हम बनाते हैं, तीन खाना, तीन हॉरिजॉन्टल लाइन, एक दो तीन, ये भी हॉरिजॉन्टल लाइन हुआ, लेकिन कितना खाना हो गया, एक दो तीन। उसके बाद इधर से भी तीन कॉलम बनाना है, एक दो और तीन। इसमें हमें लिखना है एक्स, ये एक्स नियामक, ये वाई नियामक, और यहाँ दोनों का कोऑर्डिनेट निर्देशांक यहाँ एक्स वाई के फॉर्म में लिखेंगे। ये समीकरण मेरा एक का मान सारणी तैयार हो गया। इसी प्रकार हमें समीकरण दो से भी तैयार करना है। तो चलते हैं, समीकरण दो क्या है, समीकरण दो से तो समीकरण दो देखते हैं क्या है कि two x plus three y बराबर बारह। तो two x plus three y बराबर बारह, ये समीकरण मेरा दो हुआ। लिखेंगे या हम क्या बोले थे कि एक्स वाले टर्म को जो हमेशा दाहिने तरफ भेजने का प्रयास करें, क्योंकि हमें हल निकालने में बड़ा आसान होता है। तो टू एक्स यदि प्लस में है तो हम दाहिने तरफ भेजेंगे तो थ्री वाई बराबर क्या हो जाएगा, बारह माइनस टू एक्स। उसके बाद या हम करेंगे वाई का जब यहाँ पर हम वैल्यू निकालेंगे तो थ्री यहाँ पर डिवाइडेड हो जाएगा, बारह minus two x by three. अब हम क्या करेंगे, समीकरण दो का मान सारणी भी तैयार करेंगे। समीकरण दो का मान सारणी, इसमें भी हमें तीन खाना बनाना है, एक दो तीन, एक दो तीन। इसमें से एक्स को एक्स नियामक, ये वाई नियामक, यहाँ पे कोऑर्डिनेट लेना है एक्स वाई का निर्देशांक। एक्स क्या होता है भुज, वाई क्या होता है कोटि। अब हम इतना जब तैयार कर लेने के बाद मेरा ग्राफ जो है, अब हमें ग्राफ कैसे खींचना है, यहाँ तक लाने के बाद हमें अब क्या करना है कि अब रफ में क्या करना है कि रफ में जो है ये जो समीकरण मेरा ये समीकरण एक और जो दूध दिया दिया हुआ है उसे हम रफ में इसे हल कर लें और एक्स और वाई का मान इससे हम निकाल लें। ग्राफ खींचने में बहुत आसान होगा। ये मेरा एक सबसे आसान नियम है कि x minus Y बराबर वन और two x plus three y बराबर बारह, इस जो समी जो दो चर वाले युगपथ रैखिक समीकरण है इसको हम लोग लुप्तीकरण विधि से या अनुपात निर्णय विधि से या ब्रजगुण विधि से या तुलनात्मक विधि से या प्रतिस्थापन विधि से, किसी भी विधि से इसे इसमें एक्स और वाई का मान निकाल लें ताकि ग्राफ खींचने में हमको बहुत ही आसान हो। तो चलिए हम लोग इसका मान निकालते हैं, एक्स और एक्स और वाई का मान देखते हैं कैसे निकालते हैं। तो हम लोग इसे रफ में हल करते हैं। रफ में हल करना है, एक्स माइनस वाई बराबर वन, ये समीकरण एक हुआ, two x plus three y बराबर बारह।
अब यहाँ पर क्या है कि कोई भी टर्म एक्स टर्म एक्स का गुणांक देखते हैं कि यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है, दोनों ही आपस में बराबर नहीं है। हम ये भी वाई का जो गुणांक है ये आपस में बराबर है नहीं, तो हमें क्या कर, कर, करना पड़ता है कि एक्स समीकरण एक और दो का एक्स टर्म जो है हमें बराबर करना पड़ता है या वाई टर्म बराबर करना पड़ता है। तो चाहे हम इसे बराबर कर लें चाहे इसे बराबर कर लें, ये ये कौन सा विधि बताता है, ये विलोपन विधि है। तो चलिए यहाँ पर थ्री वाई है तो हमको थ्री वाई यहाँ पर भी लाना है। तो इसका मतलब है कि हमें समीकरण एक में जो क्या करना पड़ेगा, तीन से गुना करना पड़ेगा तो बराबर हो जाएगा। चलिए समीकरण एक में हम गुना करते हैं तीन से, तीन से यहाँ भी गुना होगा, एक्स में भी, वाई में भी और एक में भी, तो कितना हो जाएगा ये थ्री एक्स और माइनस थ्री वाई बराबर थ्री गुना एक थ्री, और इस, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, two x plus three y बराबर कितना हुआ बारह। ये सब हम रफ में हल हल कर रहे हैं, तो ये थ्री वाई माइनस में ये थ्री वाई प्लस में, तो दोनों आपस में क्या हुआ कट जाएगा। हम लोग जब जोड़ने पर लिखेंगे तो, तो ये प्लस थ्री एक्स ये प्लस टू एक्स है, कितना हो गया फाइव एक्स जोड़ के, ये थ्री प्लस में है, बारह भी प्लस में है, बारह दिन कितना हुआ पंद्रह, भागा देंगे तो कितना चांस में कट जाएगा तीन चांस में, एक्स बराबर कितना हो गया थ्री। अब वाई का वैल्यू हमें निकालना है तो इस एक्स का मान जो है चाहे हम समीकरण एक में रखें चाहे समीकरण दो में रखें, मेरा मान बराबर ही होगा, वाई का जो वैल्यू आएगा। चलिए समीकरण एक में रख के देखते हैं, तो समीकरण एक क्या है, एक्स माइनस वाई बराबर वन। अब यहाँ पर क्या करना है, एक्स का जो वैल्यू यहाँ पर तीन निकला है, यहाँ पर बैठाएंगे तीन, तीन माइनस वाई बराबर वन। यदि हम वाई माइनस वाई को भेजते हैं दाहिने साइड में और वे एक को ले आएंगे इधर, तो एक हो जाएगा माइनस में इधर आके, और वाई जब जाएगा तो हो जाएगा प्लस में। तो इसका मतलब तीन में जब हम एक घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दो। तो इसका मतलब कितना हो गया, वाई बराबर कितना हो गया दो, एक्स बराबर तीन और वाई बराबर दो। अब इसी मान को हमें कहाँ ले जाना है, तो ग्राफ की कॉपी पर ले जाना है। चलिए हम लोग ले चलते हैं ग्राफ की कॉपी पर। अब यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर जो समीकरण एक का मान सारणी जो हम लोग देख रहे हैं, अभी जो हम निकालें एक्स का मान थ्री और वाई का जो मान टू लिखे हैं, तो एक्स का मान थ्री आप यहाँ भी बैठा दें, वाई का मान टू यहाँ बैठा दें। समीकरण एक के मान सारणी में भी वही काम करें और समीकरण दो के मान सारणी में भी वही काम करें। चलिए एक्स का मान थ्री यहाँ बैठा देते हैं और वाई का मान दो बैठाते हैं। तो जब इसे एक्स का मान तीन और वाई का मान दो, जब इसे निर्देशांक के रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, तीन कॉमा दो, और इसे भी लिखेंगे तीन कॉमा दो। अब हमारा क्या है कि एक कॉलम यहाँ पे जो है खाली रह गया और एक कॉलम समीकरण दो में भी खाली रह गया। तो इसको भरना बहुत आसान है, बस हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पर जो देख रहे हैं y बराबर x माइनस वन, इसी से हम लोग निकाल के यहाँ भर देंगे। तो जो मान यहाँ पर हम x का जो निकाल रखे हैं थ्री, थ्री को छोड़कर आप कोई दूसरा मान रखें, चाहे जीरो चाहे वन चाहे टू। तो चलिए छोटा से छोटा मान हम लोग रख लेते हैं। छोटा से छोटा मान अगर हम लोग रख लेंगे तो अब यहाँ पर x का मान जीरो भी रख सकते हैं, वन भी रख सकते हैं, टू भी रख सकते हैं, थ्री भी, थ्री तो नहीं रख सकते क्योंकि थ्री रखे हुए हैं, तो फोर रख सकते हैं। चलिए x का मान हम लोग रखते हैं टू, तो यदि हम यहाँ पर एक्स का मान टू रखेंगे तो दो में एक घटाएंगे तो क्या आएगा, एक। तो निर्देशांक के रूप में क्या लिखेंगे, दो और एक। चलिए आगे देखते हैं। समीकरण दो में हमें एक कॉलम खाली है, इसको भी भरना है, तो इसी से भरना है, तो इसी से भरना है। तो हमको जो यहाँ पर x का मान जो निकाल रखे हैं तीन, तीन छोड़कर हमको हमको कोई छोटा सा मान लेना है, तो x का मान हम जीरो ले भी ले सकते हैं, एक भी ले सकते हैं, दो भी ले सक, ले सकते हैं, तीन नहीं लेंगे, तीन छोड़कर लेंगे, चार ले सकते हैं। तो यदि मान लिया जाए कि हम ऐसा मान लें कि ताकि तीन से ये पूरी तरह से कट जाए, तो तीन से पूरी तरह से अगर कट जाए तो इसका मतलब है कि यदि x का मान यदि हम जीरो लेते हैं, तीन x का मान यदि हम जीरो लेते हैं तो ये पूरे जीरो हो जाएगा। अब बारह में जब जीरो घटेगा तो बारह आएगा, अब बारह भागा देंगे तीन से तो कट जाएगा। तो इसका मतलब यदि हम x का मान यहाँ जीरो लेते हैं तो ये जीरो हो जाएगा पूरा, तो घटा के क्या आएगा बारह, बारह भागा देंगे तीन से, तीन चौक कितना हुआ बारह। तो अब इसको निर्देशांक के रूप में क्या लिखेंगे, जीरो और चार। अब ये मेरा समीकरण एक और दो का मान सारणी पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं ग्राफ खींचने के लिए। तो ग्राफ खींचने के लिए मुझे क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होगा, अब पेंसिल और, और इंच की आवश्यकता होगी। तो मेरे पास अभी कलम, कलम है, लेकिन आपको कलम नहीं ले जाना है परीक्षा में, आपको पेंसिल और इंच ले, ले जाना है साथ में, तब आप ग्राफ अच्छी तरह से खींच सकेंगे और, और फुल अंक में फुल अंक मिल सकता है आपको। ये ग्राफ की कॉपी रहा और इस पर हमको ग्राफ खींचना है। तो ग्राफ खींचना है तो ग्राफ कैसे खींचेंगे, इस मान सारणी की सहायता से हमें ग्राफ खींचेंगे। समीकरण एक का मान सारणी जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, और समीकरण दो का जो मान सारणी यहाँ पर देख रहे हैं। तो समीकरण एक का मान सारणी में x का अधिकतम वैल्यू कितना देख रहे हैं, तीन, और समीकरण दो का मान सारणी में x का अधिकतम वैल्यू थ्री और y का अधिकतम वैल्यू फोर है। तो अब हम लोग यहाँ पर चलते हैं कि अब ग्राफ की कॉपी पर हम हम लोग कैसे खींचते हैं। तो ग्राफ की कॉपी पर हमें ग्राफ खींचने के लिए दो अक्ष की आवश्यकता होती है। कौन कौन अक्ष, एक एक्स एक्सिस होता है यानी एक्स अक्ष होता है और एक वाई अक्ष होता है। चलिए हम लोग इंच की सहायता से ग्राफ की कॉपी पर, ग्राफ के पन्ने पर हम खींचने जा रहे हैं। तो एक ही जो रेखा हम खींच रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं क्षैतिज रेखा, जिसका नाम हम लोग देते हैं एक्स एक्स डैश। और दूसरी जो, जो रेखा होती है ग्राफ पर वो ऊर्ध्वाधर रेखा होती है, जिसको हम लोग दूसरे शब्दों में लंब रेखा के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए लंब रेखा हम खींचने जा रहे हैं ग्राफ की कॉपी पर, ग्राफ के पन्ने पर। चलिए ये हुआ आपका ऊर्ध्वाधर रेखा, इसका जो नाम हम लोग देते हैं वाई वाई डैश। अब ये हॉरिजेंटल लाइन जो है और ये वर्टिकल लाइन है, ये मतलब ये क्षैतिज रेखा है और ये ऊर्ध्वाधर रेखा, ये दोनों रेखा आपस में जिस बिंदु पर ये इंटरसेक्शन पॉइंट इसका जो है, ये प्रतिच्छेदन बिंदु, इसको हम लोग कहते हैं मूल बिंदु, जिसका निर्देशांक शून्य शून्य होता है। यानी दोनों अक्षों, दोनों निर्देशांक यानी वाई निर्देशांक यानी वाई जो अक्ष है और एक्स अक्ष है, दोनों का जो कटान बिंदु होता है, जो दोनों का जो यहाँ पर प्रतिच्छेदन बिंदु है, ये अंग्रेजी में ओरिजिन कहलाता है, हिंदी में मूल बिंदु कहलाता है। और सारी दूरियां जो है हम लोग मूल बिंदु से ही निकालते हैं। तो चलिए अब हम लोग ग्राफ की कॉपी पर जो समान यूनिट लेंगे, यहाँ पर ये x पॉजिटिव है यानी x धनात्मक अक्ष, तो इधर जो डैश है x ऋणात्मक अक्ष। ऊपर जो आप देख रहे हैं ये y, ये y जो है धनात्मक अक्ष है और ये y जो डैश है ये y ऋणात्मक अक्ष है। अब जीरो यहाँ पर, यहाँ पर जो है हम लोग O से इसको निर्देशित करते हैं मूल बिंदु को, जिसका निर्देशांक शून्य शून्य होता है। और दाहिने तरफ या बाएं तरफ, ये दाहिने तरफ जो प्लस का जो मार्किंग है यानी ये पॉजिटिव बताता है, यहाँ से हम समान यूनिट लेंगे, बराबर बराबर की दूरियाँ होनी चाहिए। यदि यहाँ पर, यहाँ पर एक लेते हैं तो क्योंकि प्लस है तो प्लस में ही लेंगे हम मान, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और भी जो है अगर स्पेस है तो हम लोग लिख सकते हैं। अब माइनस डैश क्या है, डैश जो बताता है ये एक्स ऋणात्मक अक्ष है, तो इधर हम लोग निगेटिव इंटीजर्स लिखेंगे। जैसे यहाँ प्लस वन लिखें तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस वन, ये minus two, minus three, minus four, minus five. और यहाँ पर आप देख रहे हैं ऊपर में y धनात्मक अक्ष है, तो यहाँ से मूल बिंदु से हम यहाँ पॉजिटिव इंटीजर्स लेंगे, यानी जीरो, यहाँ पर जीरो होता है तो यहाँ पर एक हो गया, दो तीन चार पाँच छः। अब यहाँ पर नीचे हम देखते हैं कि y डैश मतलब y ऋणात्मक अक्ष है, तो मूल बिंदु से इधर हम निगेटिव इंटीजर्स लेंगे, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, और भी और भी स्पेस रहेगा तो हम लोग लिख सकते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि टेबल देखेंगे, मेरा टेबल में टेबल का मान सारणी समीकरण एक और समीकरण दो का मान सारणी हमें क्या बता रहा है। चलिए हम लोग टेबल देखते हैं। समीकरण एक का मान सारणी में टेबल में क्या कहा है, एक्स वाई का जो कोऑर्डिनेट है तीन कॉमा दो, यानी एक्स का वैल्यू तीन वाई का वैल्यू दो, तो दोनों है पॉजिटिव, दोनों है धनात्मक, तो दोनों का धनात्मक अक्ष देखेंगे एक्स और वाई का, तो एक्स का मान थ्री वाई का मान टू, एक्स का मान थ्री और वाई का मान टू कहाँ पर आएगा, तो दोनों धनात्मक था, तो एक्स का मान थ्री यहाँ पर धनात्मक अक्ष, धनात्मक अक्ष पर आएगा ये, और वाई का मान दो, तो एक्स का मान तीन ये हुआ और वाई का मान दो यहाँ पर है, तो ये इधर आएगा और ये इधर जाएगा, दोनों का मीटिंग पॉइंट कहाँ हुआ गया, इस बिंदु पर हो गया। तो पहले हम लोग भुज लिखते हैं, तो भुज जो है एक्स का वैल्यू कितना है थ्री, और y का वैल्यू क्या हुआ, क्या है दो, यानी इसको हम लोग अंग्रेजी में एब्सिसा बोलते हैं, ऑर्डिनेट बोलते हैं। ये भुज हुआ एंड कोटि हुआ। ये बिंदु, इस बिंदु को आप दे सकते हैं, किसी बिंदु का नाम दे, दे सकते हैं। बिंदु एक का जो यहाँ पर निर्देशांक है तीन कॉमा दो। उसके बाद हम लोग देखते हैं दूसरा पॉइंट क्या है कि x का जो है, जो एक्स वाई का जो निर्देशांक है टू कॉमा वन, यानी x का वैल्यू दो और y का वैल्यू एक, दोनों भी पॉजिटिव है, तो दोनों पॉजिटिव में हम देखेंगे तो x का मान दो, x का मान दो यहाँ पर लेंगे और y का मान एक यहाँ पर पॉजिटिव में, तो ये आके इधर आएगा और ये इधर जाएगा, तो यहाँ पर मिल गया। तो इसका जो पॉइंट्स क्या बन रहा है दो और एक। इस बिंदु का भी कोई पॉइंट्स का नाम आप दे सकते हैं, मान लीजिए बिंदु बी, बी मान लिया इसको। अब इस ये बिंदु और ये बिंदु, अब ये बिंदु और ये बिंदु को क्या करेंगे हम, इंच लेंगे और इंच की सहायता से हमें ग्राफ खींच देना है इस ग्राफ कॉपी पर कि इस दोनों बिंदु से गुजरती हुई एक रेखा जानी चाहिए, हल्का सा भी इधर उधर नहीं होनी चाहिए। चलिए हम दोनों बिंदु को इंच की सहायता से दोनों बिंदु को पहले मिला लेते हैं। दोनों बिंदु अच्छी तरह से मिल जाए, उसके बाद हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, एक रेखा खींच देंगे। चलिए हम एक रेखा खींच दिए। मेरे पास तो ए, क्या कहते हैं पेंसिल नहीं है, हम कलम की सहायता से खींच रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, आपको पेंसिल ले जाना है परीक्षा में। ये जो ग्राफ हम कॉपी पर जो ये रेखा हम खींचे हैं, ये किस समीकरण का ग्राफ हम खींचे हैं, उस समीकरण का समीकरण को हम इस पर लिख देंगे। देख समीकरण एक का ग्राफ है ये, तो समीकरण एक क्या है, तो समीकरण एक क्या है, तो हम लिख सकते हैं x माइनस वाई बराबर वन। तो हम लोग इस लाइन के ऊपर हम क्या लिखेंगे, x माइनस वाई बराबर वन। अब समीकरण एक का ग्राफ हम लोग खींच दिए, अब समीकरण दो का ग्राफ हम खींचने जा रहे हैं, तो देखते हैं समीकरण दो का मान सारणी क्या बताता है। समीकरण दो का मान सारणी क्या है, x का मान थ्री और y का मान टू, यानी इसको निर्देशांक के रूप में हम लोग लिखे हैं तीन कॉमा दो, यानी दोनों धनात्मक है, तो फिर तीन x का मान तीन लेना है धनात्मक में, y का मान दो धनात्मक में लेना है। तो देखते हैं x का मान तीन और y का मान दो कहाँ है धनात्मक में, x का मान तीन यहाँ पर और y का मान दो यहाँ, इसका मतलब ये इधर जाने के बाद और ये इधर आने के बाद क्या होगा, यहाँ पर पॉइंट्स का यहाँ पर मिलेगा। चलिए यानी तीन दो यहाँ पर तो लिखा हुआ, यानी तीन दो लिखने की जरूरत नहीं है, तीन दो यहाँ पर है, मिल गया, ये पॉइंट्स मिला तीन दो का। अब आगे क्या है, समीकरण दो का मान सारणी में क्या है कि समीकरण दो का मान सारणी में क्या है, x का मान जीरो और y का मान क्या है फोर, यानी जीरो और फोर। तो ये जीरो क्या हुआ भुज और फोर क्या हुआ कोटि, तो जीरो और फोर ये यानी y का जो मान यहाँ पर फोर है और ये भुज जो जीरो है, ये कहाँ पर पॉइंट्स हम इसको पुट करेंगे, अब उसको देखना है।
यहाँ पर ध्यान जरा देना है कि एक्स एक्सिस पर ये, यानी एक्स एक्स एक्सिस पर, यानी एक्स अक्ष पर हमेशा कोटि क्या होता है, जीरो होता है। इस एक्सिस पर हमेशा कोटि जीरो होता है और वाई जो एक्सिस पर हमेशा भुज जीरो होता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जीरो और फोर है, यहाँ भुज जीरो है और वाई यानी कोटि चार है। तो जीरो और फोर कहाँ पर आएगा, तो जहाँ पर y का वैल्यू फोर होगा, इसका मतलब है y का वैल्यू कहाँ पर है, यहाँ पर, यहाँ पर फोर है y का वैल्यू। ये बिंदु जो है, ये बिंदु क्या निर्देशित करेगा, कौन सा पॉइंट्स निर्देशित करेगा कि पहले यहाँ पर ये भुज होगा जीरो और y का वैल्यू चार, यानी भुज जीरो कोटि चार। इस अक्ष पर हमेशा भुज जीरो होता है और इस अक्ष पर हमेशा कोटि जीरो होता है, यानी कहने मतलब हुआ एक्स अक्ष पर कोटि जीरो और वाई अक्ष पर भुज जीरो। यानी ये पॉइंट्स क्या बन रहा है यहाँ पर, ये पॉइंट्स मान लीजिए सी है, ये बिंदु सी का जो निर्देशांक जीरो और फोर यहाँ पर आएगा। अब करेंगे क्या, पहला तो बिंदु यहाँ पर आया था और एक बिंदु यहाँ पर आ रहा है। अब इंच की सहायता से क्या करेंगे, ये बिंदु और ये बिंदु को हम मिलाकर एक लाइन खींचने का काम करेंगे। चलिए तो हम लोग अच्छा से बिंदु को मिला लेते हैं, देखते हैं क्या बनता है, कैसी आकृति बनती है। चलिए हम लोग मिला लिए, बिंदु तो मिल गया। अब हम रेखा खींचते हैं, एक सीधी रेखा खींच दिए। अब ये जो ग्राफ बना है ये किस समीकरण का ग्राफ है, तो समीकरण दो का ग्राफ है ये। तो समीकरण दो, इस, इस ग्राफ पर हम समीकरण दो लिख देंगे। इस समीकरण दो क्या है यहाँ पर, two x plus three y बराबर बारह। तो ये इस जो समीकरण दो का जो ग्राफ है ये हुआ, ये लाइन इस ये यह रेखा है, तो इस रेखा के ऊपर हम लिख देंगे two x plus three y बराबर बारह। इतना करने के बाद बस मेरा ग्राफ तैयार हो गया। अब हमें हल निकालना है, तो हल हम कैसे निकाल निकालेंगे, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि ये दोनों रेखाएं का इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन पॉइंट कहाँ है, ये दोनों रेखा कहाँ कटी है, तो इस बिंदु पर आकर कटी है, इस बिंदु पर आकर कटी है। तो अब हम हमारा हल यही बता रहा है, ये यही इंटरसेक्शन पॉइंट बता रहा है, ये बिंदु बता रहा है कि मेरा हल क्या होगा। तो हम यहाँ पर लिखते हैं ग्राफ की कॉपी पर कि दोनों लेखाचित्रों दोनों लेखाचित्रों के उभयनिष्ठ कटान बिंदु का निर्देशांक, कटान बिंदु का निर्देशांक कौन सा बिंदु है, उभयनिष्ठ कटान बिंदु का निर्देशांक कौन हुआ, क्योंकि इस रेखा का भी पॉइंट्स और इस रेखा का भी पॉइंट्स इसी पॉइंट पर आ रहा है, तो इसका मतलब ये उभयनिष्ठ कॉमन हो गया। तो इस बिंदु का निर्देशांक क्या है, बिंदु ए का निर्देशांक क्या है, थ्री और टू। तो ये बिंदु ए का निर्देशांक क्या हो गया, थ्री कॉमा टू। तो अब मेरा आता है जो हल क्या हो गया, हल यही बता रहा है कि मेरा x का वैल्यू क्या, ये तो भुज होता है और ये कोटि होता है, तो यानी x का वैल्यू थ्री और y का वैल्यू टू। यही मेरा आलेखीय विधि से जो हल हुआ, अंत में यही आया हल करके x का मान थ्री और y का मान टू। इस तरह से हम लोग ग्राफ की कॉपी पर ग्राफ खींचने का काम करेंगे और एक नंबर भी माइनस नहीं कर सकता है, फुल नंबर में फुल नंबर मिलेगा। और समीकरण एक और दो का जो ग्राफ हम लोग खींचे, कितना आसान लगा खींचने में। ग्राफ खींचने से पहले सबसे पहले हम लोग कंडीशन तैयार कर लें। कंडीशन मेरा क्या बताता है कि मेरा ग्राफ कैसा बनेगा। उसके बाद आगे जाके समीकरण एक और दो का मान सारणी तैयार करें। समीकरण दो, एक और दो का मान सारणी तैयार करने के बाद रफ में हम लोग इस दोनों समीकरण को हल कर लें, एक्स और वाई का मान निकाल लें और इस दोनों टेबल में पुट कर दें एक्स और वाई का वैल्यू। बाकी एक कॉलम बचता है दोनों में, तो इस समीकरण से हम लोग आसानी से छोटा छोटा वैल्यू रखकर हम लोग इसमें पुट कर देंगे समीकरण एक से और समीकरण दो से। बिल्कुल मेरा जब मान सारणी तैयार हो जाएगा तो ग्राफ की कॉपी के पन्ने को इस तरह से उलटने का काम करेंगे और इस पर हम लोग एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पहले ड्रॉ करेंगे। उसके बाद सारा हम लोग यूनिट्स जो बराबर बराबर यूनिट्स यहाँ बना है, जो हम लोग एक दो तीन चार लिखने का काम करें। और उसी उसके बाद जब दो समीकरण एक और समीकरण दो का जब हम लोग ग्राफ खींचेंगे, जहाँ पर मेरा दोनों इंटरसेक्शन सेक्शन पॉइंट होगा, जहाँ पर मेरा कॉमन पॉइंट्स होगा, वही मेरा ग्राफ का अभिष्ट हल होता है। अभी आपने देखा कि दोनों इस दोनों रेखाएं का कॉमन पॉइंट्स क्या हुआ, तो पॉइंट ए का जो निर्देशांक है तीन कॉमा दो, ये एब्सिसा है यानी ऑर्डिनेट है, यानी ये भुज है और ये कोटि है। तो एक्स का वैल्यू जो थ्री निकला और वाई का वैल्यू टू निकला। चलिए हम लोग इसी तरह से खींचने का काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम लोग Model Question Paper 2022 में ग्राफ की चर्चा करने जा रहे हैं। मैट्रिक परीक्षा में पाँच नंबर का जो सवाल रहता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि एक सवाल है कि आलेखीय विधि से हल करें। पाँच नंबर का, पाँच अंक का ये सवाल रहता है। दो चर वाले युगपत रैखिक समीकरण का ग्राफ खींचकर हल निकालने के लिए कहता है। तो आज हम ग्राफ की चर्चा करने जा रहे हैं कि ग्राफ कैसे खींचकर हम हल निकालते हैं। तो ये, ये क्वेश्चन मॉडल पेपर 2022 का 31 नंबर का सवाल है। ये पाँच अंक का सवाल है कि आलेखीय विधि से हल करें, x minus Y बराबर one, two x plus three y बराबर बारह।
तो ये दो चर वाले युगपत रैखिक समीकरण है, तो इसका हमको ग्राफ खींचना है और ग्राफीय विधि से हमें कैसे हल करेंगे वो हमें देखना है। चलिए ग्राफ की कॉपी हमें परीक्षा में मिलता है और ग्राफ की कॉपी पर हमें क्या-क्या लिखना पड़ता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये ग्राफ की कॉपी आप देख सकते हैं कि ये ग्राफ की कॉपी है। ग्राफ की कॉपी पर ये इस तरफ जो हम लोग ग्राफ खींचते हैं और इधर पर इधर जो है प्रश्न लिखते हैं और हम लोग इसको Solution करते हैं कि हमारा ग्राफ कैसा होगा और ग्राफ का हल जो है हम लोग कैसे निकालते हैं। तो हम लोग सबसे पहले प्रश्न लिखते हैं, ग्राफ की कॉपी पर क्या लिखते हैं तो हम लोग देखें ध्यान से कि प्रश्न मेरा ही ग्राफ की कॉपी है मेरा। तो ग्राफ की कॉपी पर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो प्रश्न दिया हुआ रहता है उसको हम लोग लिखते हैं कि प्रश्न क्या है। जैसे इकतीस नंबर का सवाल था, यहाँ पर लिखेंगे इकतीस नंबर, एक्स माइनस वाई बराबर वन और two x plus three y बराबर बारह। इसे हम समीकरण एक मान लेंगे और इसे समीकरण दो मान लेंगे। अब इसको समीकरण एक तथा दो मानने के बाद हम क्या करेंगे कि अब लिखेंगे कि सबसे पहले कि ग्राफ मेरा कैसा बनेगा वो कंडीशन सबसे पहले फाइंड हमको करना है। तो यहाँ पर हमें शर्त ये निकालना है कि हमारा ग्राफ कैसा होगा। तो शर्त कैसे निकालेंगे, तो दो, दो चर वाले युगपत रैखिक समीकरण में हम लोग शर्त निकालते हैं ए वन बटे ए टू करके। तो ए वन बटे ए टू कहाँ होता है, तो समीकरण एक में एक्स का गुणांक और समीकरण दो में एक्स का गुणांक, दोनों को हम लोग बटे के फॉर्म में लिखते हैं। तो यहाँ पर एक्स का गुणांक एक छिपा हुआ है और यहाँ पर दो है, तो हम लोग क्या लिखेंगे ए वन बटे ए टू। तो ए वन यहाँ पर वन हो गया और ए टू दो, एक बटे दो। अब हम लोग बी वन बटे बी टू भी निकालेंगे, मेरा कंडीशन पता लगाना बहुत ज़रूरी है। तो बी वन बटे बी टू क्या हो जाएगा, समीकरण एक में वाई का गुणांक और समीकरण दो में वाई का गुणांक, तो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर वन हाइड है, तो हम लिख सकते हैं माइनस वन बाई थ्री। और सी वन बटे सी टू जो कांस्टेंट टर्म होता है एक बटे बारह। अब हमें ये देखना है कि, कि जो शर्त मेरा है ए वन बटे ए टू और बी वन बटे बी टू को जब हम कंपेयर करते हैं तो क्या देखने को मिलता है कि ये एक बटे दो है और ये माइनस एक बटे तीन है, ये दोनों आपस में बराबर नहीं है। तो ये हमारा बता रहा है कि दोनों डिफरेंस है, ये एक बटे दो है और एक माइनस एक बटे तीन। तो यहाँ पर हम हमारा कंडीशन जो शर्त क्या बता रहा है कि ए वन बटे A two is not equal to B one by B two. तो ये दोनों आपस में बराबर नहीं है, ये मेरा कंडीशन ये शर्त बताता है कि मेरा जो है आलेख या ग्राफ कैसा होगा, आलेख क्या होगा, प्रतिच्छेदी रेखाएं होंगी।
प्रतिच्छेदाएं प्रतिच्छेदी रेखाएं होगी। ग्राफ पर जो बनेगा वो जो रेखा होगी वो प्रतिच्छेदी होगी, इस तरह का इंटरसेक्ट लाइन बनेगा, इस तरह का, चाहे ऐसे बने लेकिन कहीं ना कहीं इंटरसेक्शन पॉइंट होगा जरूर। ये कंडीशन जो बताता है मेरा समीकरण का जो ग्राफ बनेगा वह जो आलेख की कॉपी पर जो बनेगा वो मेरा ग्राफ क्या होगा, प्रतिच्छेदी रेखाएं होगी। और जहाँ पे दोनों इंटरसेक्शन पॉइंट होता है वही मेरा Solution होता है, वही मेरा हल होता है, वहीं पर एक पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट होता है एक्स और वाई का, और वही मेरा हल होता है। तो ये मेरा कंडीशन बता दिया कि मेरा ग्राफ कैसा होगा, तो प्रतिच्छेदी छेदी रेखाएं होगी। तो अब हम यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से क्या करते हैं, आप लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण, अब समीकरण एक से हम लोग क्या करते हैं, समीकरण एक को हम लिखते हैं, समीकरण एक क्या है, एक्स माइनस वाई बराबर वन, या ये समीकरण एक हुआ। अब यहाँ से हम ध्यान दें कि x वाले जो टर्म है, x जो है हमेशा दाहिने तरफ भेजने का प्रयास करें, क्योंकि हल करने में हमको बहुत आसान होगा। तो ये x minus Y बराबर वन है, तो यदि y के आगे माइनस है तो हम तो दाहिने तरफ भेज भेज सकते हैं और वन को इधर ले आएंगे, तो x minus one और इस माइनस वाई को हम इधर भेज देंगे दाहिने तरफ, तो प्लस वाई हो जाएगा। तो यह हम लिख सकते हैं y बराबर x minus one. अब यहाँ पर जब हम y बराबर x minus one जब हम निकाल लिए, तो अब यहाँ पर हमें क्या करना पड़ता है, एक टेबल बनाना पड़ता है। तो यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक का मान सारणी। ग्राफ बनाने के लिए हमें क्या क्या करना पड़ता है आप जरा ध्यान से देखेंगे, बहुत ही आसान है, ये कठिन कुछ भी नहीं है। ये पांच अंक जो है मुफ्त का चला जाता है, इसे जाने नहीं देना है, पांच अंक जो है लेकर रहना है। तो ये समीकरण एक का मान सारणी का टेबल हम बनाते हैं, तीन खाना, तीन हॉरिजॉन्टल लाइन, एक दो तीन, ये भी हॉरिजॉन्टल लाइन हुआ, लेकिन कितना खाना हो गया, एक दो तीन। उसके बाद इधर से भी तीन कॉलम बनाना है, एक दो और तीन। इसमें हमें लिखना है x, ये x नियामक, ये y नियामक, और यहाँ दोनों का कोऑर्डिनेट निर्देशांक यहाँ एक्स वाई के फॉर्म में लिखेंगे। ये समीकरण मेरा एक का मान सारणी तैयार हो गया। इसी प्रकार हमें समीकरण दो से भी तैयार करना है। तो चलते हैं समीकरण दो क्या है, समीकरण दो से, तो समीकरण दो देखते हैं क्या है कि two x plus three y बराबर बारह, तो two x plus three y बराबर बारह, ये समीकरण मेरा दो हुआ।
लिखेंगे या हम क्या बोले थे कि एक्स वाले टर्म को जो हमेशा दाहिने तरफ भेजने का प्रयास करें, क्योंकि हमें हल निकालने में बड़ा आसान होता है। तो टू एक्स यदि प्लस में है तो हम दाहिने तरफ भेजेंगे तो थ्री वाई बराबर क्या हो जाएगा, बारह माइनस टू एक्स। उसके बाद या हम करेंगे वाई का जब यहाँ पर हम वैल्यू निकालेंगे तो थ्री यहाँ पर डिवाइडेड हो जाएगा, बारह minus two x by three. अब हम क्या करेंगे, समीकरण दो का मान सारणी भी तैयार करेंगे। समीकरण दो का मान सारणी, इसमें भी हमें तीन खाना बनाना है, एक दो तीन, एक दो तीन। इसमें से एक्स को एक्स नियामक, ये वाई नियामक, यहाँ पे कोऑर्डिनेट लेना है एक्स वाई का निर्देशांक। एक्स क्या होता है भुज, वाई क्या होता है कोटि। अब हम इतना जब तैयार कर लेने के बाद मेरा ग्राफ जो है, अब हमें ग्राफ कैसे खींचना है, यहाँ तक लाने के बाद हमें अब क्या करना है कि अब रफ में क्या करना है कि रफ में जो है ये जो समीकरण मेरा ये समीकरण एक और जो दूध दिया दिया हुआ है उसे हम रफ में इसे हल कर लें और एक्स और वाई का मान इससे हम निकाल लें। ग्राफ खींचने में बहुत आसान होगा। ये मेरा एक सबसे आसान नियम है कि x minus Y बराबर वन और two x plus three y बराबर बारह, इस जो समी जो दो चर वाले युगपथ रैखिक समीकरण है इसको हम लोग लुप्तीकरण विधि से या अनुपात निर्णय विधि से या ब्रजगुण विधि से या तुलनात्मक विधि से या प्रतिस्थापन विधि से, किसी भी विधि से इसे इसमें एक्स और वाई का मान निकाल लें ताकि ग्राफ खींचने में हमको बहुत ही आसान हो। तो चलिए हम लोग इसका मान निकालते हैं, एक्स और एक्स और वाई का मान देखते हैं कैसे निकालते हैं। तो हम लोग इसे रफ में हल करते हैं, रफ में हल करना है। एक्स माइनस वाई बराबर वन, ये समीकरण एक हुआ, two x plus three y बराबर बारह। अब यहाँ पर क्या है कि कोई भी टर्म एक्स टर्म एक्स का गुणांक देखते हैं कि यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है, दोनों ही आपस में बराबर नहीं है। हम ये भी वाई का जो गुणांक है ये आपस में बराबर है नहीं, तो हमें क्या कर, कर, करना पड़ता है कि एक्स समीकरण एक और दो का एक्स टर्म जो है हमें बराबर करना पड़ता है या वाई टर्म बराबर करना पड़ता है। तो चाहे हम इसे बराबर कर लें चाहे इसे बराबर कर लें, ये ये कौन सा विधि बताता है, ये विलोपन विधि है। तो चलिए यहाँ पर थ्री वाई है तो हमको थ्री वाई यहाँ पर भी लाना है। तो इसका मतलब है कि हमें समीकरण एक में जो क्या करना पड़ेगा, तीन से गुना करना पड़ेगा तो बराबर हो जाएगा। चलिए समीकरण एक में हम गुना करते हैं तीन से, तीन से यहाँ भी गुना होगा, एक्स में भी, वाई में भी और एक में भी, तो कितना हो जाएगा ये थ्री एक्स और माइनस थ्री वाई बराबर थ्री गुना एक थ्री, और इस, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, two x plus three y बराबर कितना हुआ बारह। ये सब हम रफ में हल हल कर रहे हैं, तो ये थ्री वाई माइनस में, ये थ्री वाई प्लस में, तो दोनों आपस में क्या हुआ कट जाएगा। हम लोग जब जोड़ने पर लिखेंगे तो, तो ये प्लस थ्री एक्स ये प्लस टू एक्स है, कितना हो गया फाइव एक्स जोड़ के, ये थ्री प्लस में है, बारह भी प्लस में है, बारह दिन कितना हुआ पंद्रह, भागा देंगे तो कितना चांस में कट जाएगा तीन चांस में, एक्स बराबर कितना हो गया थ्री। अब y का वैल्यू हमें निकालना है, तो इस x का मान जो है चाहे हम समीकरण एक में रखें चाहे समीकरण दो में रखें, मेरा मान बराबर ही होगा, y का जो वैल्यू आएगा। चलिए समीकरण एक में रख के देखते हैं, तो समीकरण एक क्या है एक्स माइनस वाई बराबर वन। अब यहाँ पर क्या करना है, x का जो वैल्यू यहाँ पर तीन निकला है, यहाँ पर बैठाएंगे तीन, तीन माइनस वाई बराबर वन। यदि हम y माइनस वाई को भेजते हैं दाहिने साइड में और वे एक को ले आएंगे इधर, तो एक हो जाएगा माइनस में इधर आके, और y जब जाएगा तो हो जाएगा प्लस में। तो इसका मतलब तीन में जब हम एक घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दो। तो इसका मतलब कितना हो गया y बराबर कितना हो गया दो, x बराबर तीन और y बराबर दो। अब इसी मान को हमें कहाँ ले जाना है, तो ग्राफ की कॉपी पर ले जाना है। चलिए हम लोग ले चलते हैं ग्राफ की कॉपी पर। अब यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर जो समीकरण एक का मान सारणी जो हम लोग देख रहे हैं, अभी जो हम निकालें x का मान थ्री और y का जो मान टू लिखे हैं, तो x का मान थ्री आप यहाँ भी बैठा दें, y का मान टू यहाँ बैठा दें। समीकरण एक के मान सारणी में भी वही काम करें और समीकरण दो के मान सारणी में भी वही काम करें। चलिए x का मान थ्री यहाँ बैठा देते हैं और y का मान दो बैठाते हैं। तो जब इसे x का मान तीन और y का मान दो, जब इसे निर्देशांक के रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे तीन कॉमा दो, और इसे भी लिखेंगे तीन कॉमा दो। अब हमारा क्या है कि एक कॉलम यहाँ पे जो है खाली रह गया और एक कॉलम समीकरण दो में भी खाली रह गया, तो इसको भरना बहुत आसान है। बस हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पर जो देख रहे हैं y बराबर x minus one, इसी से हम लोग निकाल के यहाँ भर देंगे। तो जो मान यहाँ पर हम x का जो निकाल रखे हैं थ्री, थ्री को छोड़कर आप कोई दूसरा मान रखें, चाहे जीरो चाहे वन चाहे टू। तो चलिए छोटा से छोटा मान हम लोग रख लेते हैं। छोटा से छोटा मान अगर हम लोग रख लेंगे तो अब यहाँ पर x का मान जीरो भी रख सकते हैं, वन भी रख सकते हैं, टू भी रख सकते हैं, थ्री भी, थ्री तो नहीं रख सकते क्योंकि थ्री रखे हुए हैं, तो फोर रख सकते हैं। चलिए x का मान हम लोग रखते हैं टू। तो यदि हम यहाँ पर x का मान टू रखेंगे तो दो में एक घटाएंगे तो क्या आएगा एक। तो निर्देशांक के रूप में क्या लिखेंगे दो और एक। चलिए आगे देखते हैं, समीकरण दो में हमें एक कॉलम खाली है, इसको भी भरना है तो इसी से भरना है, तो इसी से भरना है तो हमको जो यहाँ पर x का मान जो निकाल रखे हैं तीन, तीन छोड़कर हमको हमको कोई छोटा सा मान लेना है, तो x का मान हम जीरो ले भी ले सकते हैं, एक भी ले सकते हैं, दो भी ले सक, ले सकते हैं, तीन नहीं लेंगे, तीन छोड़कर लेंगे, चार ले सकते हैं। तो यदि मान लिया जाए कि हम ऐसा मान लें कि ताकि तीन से ये पूरी तरह से कट जाए, तो तीन से पूरी तरह से अगर कट जाए तो इसका मतलब है कि यदि x का मान यदि हम जीरो लेते हैं, तीन x का मान यदि हम जीरो लेते हैं तो ये पूरे जीरो हो जाएगा। अब बारह में जब जीरो घटेगा तो बारह आएगा, अब बारह भागा देंगे तीन से तो कट जाएगा। तो इसका मतलब यदि हम x का मान यहाँ जीरो लेते हैं तो ये जीरो हो जाएगा पूरा, तो घटा के क्या आएगा बारह, बारह में भागा देंगे तीन से, तीन चौक कितना हुआ बारह। तो अब इसको निर्देशांक के रूप में क्या लिखेंगे, जीरो और चार। अब ये मेरा समीकरण एक और दो का मान सारणी पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं ग्राफ खींचने के लिए। तो ग्राफ खींचने के लिए मुझे क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होगा, अब पेंसिल और, और इंच की आवश्यकता होगी। तो मेरे पास अभी कलम, कलम है, लेकिन आपको कलम नहीं ले जाना है परीक्षा में, आपको पेंसिल और इंच ले, ले जाना है साथ में, तब आप ग्राफ अच्छी तरह से खींच सकेंगे और, और फुल अंक में फुल अंक मिल सकता है आपको। ये ग्राफ की कॉपी रहा और इस पर हमको ग्राफ खींचना है। तो ग्राफ खींचना है तो ग्राफ कैसे खींचेंगे, इस मान सारणी की सहायता से हमें ग्राफ खींचेंगे। समीकरण एक का मान सारणी जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, और समीकरण दो का जो मान सारणी यहाँ पर देख रहे हैं। तो समीकरण एक का मान सारणी में x का अधिकतम वैल्यू कितना देख रहे हैं, तीन, और समीकरण दो का मान सारणी में x का अधिकतम वैल्यू थ्री और y का अधिकतम वैल्यू फोर है। तो अब हम लोग यहाँ पर चलते हैं कि अब ग्राफ की कॉपी पर हम, हम लोग कैसे खींचते हैं। तो ग्राफ की कॉपी पर हमें ग्राफ खींचने के लिए दो अक्ष की आवश्यकता होती है। कौन कौन अक्ष, एक एक्स एक्सिस होता है यानी एक्स अक्ष होता है और एक वाई अक्ष होता है। चलिए हम लोग इंच की सहायता से ग्राफ की कॉपी पर, ग्राफ के पन्ने पर हम खींचने जा रहे हैं। तो एक ही जो रेखा हम खींच रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं क्षैतिज रेखा, जिसका नाम हम लोग देते हैं एक्स एक्स डैश। और दूसरी जो, जो रेखा होती है ग्राफ पर वो ऊर्ध्वाधर रेखा होती है, जिसको हम लोग दूसरे शब्दों में लंब रेखा के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए लंब रेखा हम खींचने जा रहे हैं ग्राफ की कॉपी पर, ग्राफ के पन्ने पर। चलिए ये हुआ आपका ऊर्ध्वाधर रेखा, इसका जो नाम हम लोग देते हैं वाई वाई डैश। अब ये हॉरिजॉन्टल लाइन जो है और ये वर्टिकल लाइन है, ये मतलब ये क्षैतिज रेखा है और ये ऊर्ध्वाधर रेखा, ये दोनों रेखा आपस में जिस बिंदु पर ये इंटरसेक्शन पॉइंट इसका जो है, ये प्रतिच्छेदन बिंदु, इसको हम लोग कहते हैं मूल बिंदु, जिसका निर्देशांक शून्य शून्य होता है। यानी दोनों अक्षों, दोनों निर्देशांक यानी वाई निर्देशांक यानी वाई जो अक्ष है और एक्स अक्ष है, दोनों का जो कटान बिंदु होता है, जो दोनों का जो यहाँ पर प्रतिच्छेदन बिंदु है, ये अंग्रेजी में ओरिजिन कहलाता है, हिंदी में मूल बिंदु कहलाता है। और सारी दूरियां जो है हम लोग मूल बिंदु से ही निकालते हैं। तो चलिए अब हम लोग ग्राफ की कॉपी पर जो समान यूनिट लेंगे, यहाँ पर ये एक्स पॉजिटिव है यानी एक्स धनात्मक अक्ष, तो इधर जो डैश है एक्स ऋणात्मक अक्ष।
ऊपर जो आप देख रहे हैं ये y, ये y जो है धनात्मक अक्ष है और ये y जो डैश है ये y ऋणात्मक अक्ष है। अब जीरो यहाँ पर, यहाँ पर जो है हम लोग O से इसको निर्देशित करते हैं मूल बिंदु को, जिसका निर्देशांक शून्य शून्य होता है, और दाहिने तरफ या बाएं तरफ, ये दाहिने तरफ जो प्लस का जो मार्किंग है यानी ये पॉजिटिव बताता है, यहाँ से हम समान यूनिट लेंगे, बराबर बराबर की दूरियाँ होनी चाहिए। यदि यहाँ पर, यहाँ पर एक लेते हैं तो क्योंकि प्लस है तो प्लस में ही लेंगे हम मान, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और भी जो है अगर स्पेस है तो हम लोग लिख सकते हैं। अब माइनस डैश क्या है, डैश जो बताता है ये एक्स ऋणात्मक अक्ष है, तो इधर हम लोग निगेटिव इंटीजर्स लिखेंगे। जैसे यहाँ प्लस वन लिखें तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस वन, ये minus two, minus three, minus four, minus five. और यहाँ पर आप देख रहे हैं ऊपर में y धनात्मक अक्ष है, तो यहाँ से मूल बिंदु से हम यहाँ पॉजिटिव इंटीजर्स लेंगे, यानी जीरो, यहाँ पर जीरो होता है तो यहाँ पर एक हो गया, दो तीन चार पाँच छः। अब यहाँ पर नीचे हम देखते हैं कि y dash मतलब y ऋणात्मक अक्ष है, तो मूल बिंदु से इधर हम निगेटिव इंटीजर्स लेंगे, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, और भी और भी स्पेस रहेगा तो हम लोग लिख सकते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि टेबल देखेंगे, मेरा टेबल में टेबल का मान सारणी समीकरण एक और समीकरण दो का मान सारणी हमें क्या बता रहा है। चलिए हम लोग टेबल देखते हैं। समीकरण एक का मान सारणी में टेबल में क्या कहा है, एक्स वाई का जो कोऑर्डिनेट है तीन कॉमा दो, यानी एक्स का वैल्यू तीन वाई का वैल्यू दो, तो दोनों है पॉजिटिव, दोनों है धनात्मक, तो दोनों का धनात्मक अक्ष देखेंगे एक्स और वाई का, तो एक्स का मान थ्री वाई का मान टू, एक्स का मान थ्री और वाई का मान टू कहाँ पर आएगा, तो दोनों धनात्मक था, तो एक्स का मान थ्री यहाँ पर धनात्मक अक्ष, धनात्मक अक्ष पर आएगा ये, और वाई का मान दो, तो एक्स का मान तीन ये हुआ और वाई का मान दो यहाँ पर है, तो ये इधर आएगा और ये इधर जाएगा, दोनों का मीटिंग पॉइंट कहाँ हुआ गया, इस बिंदु पर हो गया। तो पहले हम लोग भुज लिखते हैं, तो भुज जो है एक्स का वैल्यू कितना है थ्री और वाई का वैल्यू क्या हुआ, क्या है दो, यानी इसको हम लोग अंग्रेजी में एब्सिसा बोलते हैं, ऑर्डिनेट बोलते हैं। ये भुज हुआ एंड कोटि हुआ। ये बिंदु, इस बिंदु को आप दे सकते हैं, किसी बिंदु का नाम दे, दे सकते हैं, बिंदु एक का जो यहाँ पर निर्देशांक है तीन कॉमा दो। उसके बाद हम लोग देखते हैं दूसरा पॉइंट क्या है कि x का जो है, जो एक्स वाई का जो निर्देशांक है टू कॉमा वन, यानी x का वैल्यू दो और y का वैल्यू एक, दोनों भी पॉजिटिव है, तो दोनों पॉजिटिव में हम देखेंगे तो x का मान दो, x का मान दो यहाँ पर लेंगे और y का मान एक यहाँ पर पॉजिटिव में, तो ये आके इधर आएगा और ये इधर जाएगा, तो यहाँ पर मिल गया। तो इसका जो पॉइंट्स क्या बन रहा है दो और एक। इस बिंदु का भी कोई पॉइंट्स का नाम आप दे सकते हैं, मान लीजिए बिंदु बी, बी मान लिया इसको, अब इस ये बिंदु और ये बिंदु, अब ये बिंदु और ये बिंदु को क्या करेंगे, हम इंच लेंगे और इंच की सहायता से हमें ग्राफ खींच देना है इस ग्राफ कॉपी पर कि इस दोनों बिंदु से गुजरती हुई एक रेखा जानी चाहिए, हल्का सा भी इधर उधर नहीं होनी चाहिए। चलिए हम दोनों बिंदु को इंच की सहायता से दोनों बिंदु को पहले मिला लेते हैं। दोनों बिंदु अच्छी तरह से मिल जाए उसके बाद हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, एक रेखा खींच देंगे। चलिए हम एक रेखा खींच दिए। मेरे पास तो आ, क्या कहते हैं पेंसिल नहीं है, हम कलम की सहायता से खींच रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, आपको पेंसिल ले जाना है परीक्षा में। ये जो ग्राफ हम कॉपी पर जो ये रेखा हम खींचे हैं, ये किस समीकरण का ग्राफ हम खींचे हैं, उस समीकरण का समीकरण को हम इस पर लिख देंगे। देख, समीकरण एक का ग्राफ है ये, तो समीकरण एक क्या है, तो समीकरण एक क्या है, तो हम लिख सकते हैं एक्स माइनस वाई बराबर वन। तो हम लोग इस लाइन के ऊपर हम क्या लिखेंगे, एक्स माइनस वाई बराबर वन। अब समीकरण एक का ग्राफ हम लोग खींच दिए। अब समीकरण दो का ग्राफ हम खींचने जा रहे हैं, तो देखते हैं समीकरण दो का मान सारणी क्या बताता है। समीकरण दो का मान सारणी क्या है, एक्स का मान थ्री और वाई का मान टू, यानी इसको निर्देशांक के रूप में हम लोग लिखे हैं तीन कॉमा दो, यानी दोनों धनात्मक है तो फिर तीन एक्स का मान तीन लेना है धनात्मक में, वाई का मान दो धनात्मक में लेना है। तो देखते हैं एक्स का मान तीन और वाई का मान दो कहाँ है धनात्मक में, एक्स का मान तीन यहाँ पर और वाई का मान दो यहाँ, इसका मतलब ये इधर जाने के बाद और ये इधर आने के बाद क्या होगा, यहाँ पर पॉइंट्स का यहाँ पर मिलेगा। चलिए, यानी तीन दो यहाँ पर तो लिखा हुआ, यानी तीन दो लिखने की जरूरत नहीं है, तीन दो यहाँ पर है, मिल गया, ये पॉइंट्स मिला तीन दो का। अब आगे क्या है, समीकरण दो का मान सारणी में क्या है कि समीकरण दो का मान सारणी में क्या है, एक्स का मान जीरो और वाई का मान क्या है फोर, यानी जीरो और फोर। तो ये जीरो क्या हुआ भुज और फोर क्या हुआ कोटि, तो जीरो और फोर ये यानी वाई का जो मान यहाँ पर फोर है और ये भुज जो जीरो है, ये कहाँ पर पॉइंट्स हम इसको पुट करेंगे, अब उसको देखना है। यहाँ पर ध्यान जरा देना है कि एक्स एक्सिस पर ये यानी एक्स एक्स एक्सिस पर यानी एक्स अक्ष पर हमेशा कोटि क्या होता है, जीरो होता है। इस एक्सिस पर हमेशा कोटि जीरो होता है और वाई जो एक्सिस पर हमेशा भुज जीरो होता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जीरो और फोर है, यहाँ भुज जीरो है और वाई यानी कोटि चार है, तो जीरो और फोर कहाँ पर आएगा, तो जहाँ पर y का वैल्यू फोर होगा, इसका मतलब है y का वैल्यू कहाँ पर है, यहाँ पर, यहाँ पर फोर है y का वैल्यू। ये बिंदु जो है, ये बिंदु क्या निर्देशित करेगा, कौन सा पॉइंट्स निर्देशित करेगा कि पहले यहाँ पर ये भुज होगा जीरो और y का वैल्यू चार, यानी भुज जीरो कोटि चार। इस अक्ष पर हमेशा भुज जीरो होता है और इस अक्ष पर हमेशा कोटि जीरो होता है। यानी कहने मतलब हुआ एक्स अक्ष पर कोटि जीरो और वाई अक्ष पर भुज जीरो। यानी ये पॉइंट्स क्या बन रहा है यहाँ पर, ये पॉइंट्स मान लीजिए सी है, ये बिंदु सी का जो निर्देशांक जीरो और फोर यहाँ पर आएगा। अब करेंगे क्या, पहला तो बिंदु यहाँ पर आया था और एक बिंदु यहाँ पर आ रहा है। अब इंच की सहायता से क्या करेंगे, ये बिंदु और ये बिंदु को हम मिलाकर एक लाइन खींचने का काम करेंगे। चलिए तो हम लोग अच्छा से बिंदु को मिला लेते हैं, देखते हैं क्या बनता है, कैसी आकृति बनती है। चलिए हम लोग मिला लिए, बिंदु तो मिल गया। अब हम रेखा खींचते हैं, एक सीधी रेखा खींच दिए। अब ये जो ग्राफ बना है ये किस समीकरण का ग्राफ है, तो समीकरण दो का ग्राफ है ये। तो समीकरण दो, इस इस ग्राफ पर हम समीकरण दो लिख देंगे। इस समीकरण दो क्या है यहाँ पर, two x plus three y बराबर बारह। तो ये इस जो समीकरण दो का जो ग्राफ है ये हुआ, ये लाइन इस ये यह रेखा है, तो इस रेखा के ऊपर हम लिख देंगे two x plus three y बराबर बारह। इतना करने के बाद बस मेरा ग्राफ तैयार हो गया। अब हमें हल निकालना है, तो हल हम कैसे निकाल निकालेंगे, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि ये दोनों रेखाएं का इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन पॉइंट कहाँ है, ये दोनों रेखा कहाँ कटी है, तो इस बिंदु पर आकर कटी है, इस बिंदु पर आकर कटी है। तो हम हमारा हल यही बता रहा है, ये यही इंटरसेक्शन पॉइंट बता रहा है, ये बिंदु बता रहा है कि मेरा हल क्या होगा। तो हम यहाँ पर लिखते हैं ग्राफ की कॉपी पर कि दोनों लेखा चित्रों दोनों लेखा चित्रों के उभयनिष्ठ कटान बिंदु का निर्देशांक, कटान बिंदु का निर्देशांक कौन सा बिंदु है, उभयनिष्ठ कटान बिंदु का निर्देशांक कौन हुआ, क्योंकि इस रेखा का भी पॉइंट्स और इस रेखा का भी पॉइंट्स इसी पॉइंट पर आ रहा है, तो इसका मतलब ये उभयनिष्ठ कॉमन हो गया। तो इस बिंदु का निर्देशांक क्या है, बिंदु ए का निर्देशांक क्या है, थ्री और टू। तो ये बिंदु ए का निर्देशांक क्या हो गया, थ्री कॉमा टू। तो अब मेरा आता है जो हल क्या हो गया, हल यही बता रहा है कि मेरा x का वैल्यू क्या है, ये तो भुज होता है और ये कोटि होता है, तो यानी x का वैल्यू थ्री और y का वैल्यू टू। यही मेरा आलेखीय विधि से जो हल हुआ, अंत में यही आया हल करके x का मान थ्री और y का मान टू। इस तरह से हम लोग ग्राफ की कॉपी पर ग्राफ खींचने का काम करेंगे और एक नंबर भी माइनस नहीं कर सकता है, फुल नंबर में फुल नंबर मिलेगा। और समीकरण एक और दो का जो ग्राफ हम लोग खींचे, कितना आसान लगा खींचने में। ग्राफ खींचने से पहले सबसे पहले हम लोग कंडीशन तैयार कर लें। कंडीशन मेरा क्या बताता है कि मेरा ग्राफ कैसा बनेगा, उसके बाद आगे जाके समीकरण एक और दो का मान सारणी तैयार करें। समीकरण दो एक और दो का मान सारणी तैयार करने के बाद रफ में हम लोग इस दोनों समीकरण को हल कर लें, एक्स और वाई का मान निकाल लें और इस दोनों टेबल में पुट कर दें एक्स और वाई का वैल्यू, बाकी एक कॉलम बचता है दोनों में, तो इस समीकरण से हम लोग आसानी से छोटा छोटा वैल्यू रखकर हम लोग इसमें पुट कर देंगे समीकरण एक से और समीकरण दो से। बिल्कुल मेरा जब मान सारणी तैयार हो जाएगा तो ग्राफ की कॉपी के पन्ने को इस तरह से उलटने का काम करेंगे और इस पर हम लोग एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पहले ड्रॉ करेंगे। उसके बाद सारा हम लोग यूनिट्स जो बराबर बराबर यूनिट्स यहाँ बना है जो हम लोग एक दो तीन चार लिखने का काम करें और उसी उसके बाद जब दो समीकरण एक और समीकरण दो का जब हम लोग ग्राफ खींचेंगे, जहाँ पर मेरा दोनों इंटरसेक्शन सेक्शन पॉइंट होगा, जहाँ पर मेरा कॉमन पॉइंट्स होगा, वही मेरा ग्राफ का अभिष्ट हल होता है। अभी आपने देखा कि दोनों इस दोनों रेखाएं का कॉमन पॉइंट्स क्या हुआ, तो पॉइंट ए का जो निर्देशांक है तीन कॉमा दो, ये एब्सिसा है यानी ऑर्डिनेट है, यानी ये भुज है और ये कोटि है, तो एक्स का वैल्यू जो थ्री निकला और वाई का वैल्यू टू निकला। चलिए हम लोग इसी तरह से खींचने का काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।